Hello traders and welcome to the studio members. Britannia को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड काफ़ी लंबे समय के बाद एक लॉन्ग वीडियो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आज हम ब्रिटानिया को ट्रेड कर रहे हैं एंड ब्रिटानिया के ट्रेड के साथ साथ हम टॉप डाउन एनालिसिस की एक डीप एनालिसिस आपके साथ करेंगे एंड टॉप डाउन एनालिसिस को समझाने की कोशिश करेंगे। इस वक्त ब्रिटानिया का ट्रेड अपना चल रहा है एंड मार्केट क्लोज होने तक इसका प्रॉपर हम वेट करेंगे। इस वक्त का अपना ट्रेड बुक ओपन करते हैं। सो ब्रिटानिया के अंदर 269 क्वान्टिटी के साथ में मॉर्निंग में 9:30 की कैंडल के ऊपर हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना। यहाँ पर आप टाइम भी देख सकते हो, टाइम भी हम शो कर रहे हैं आज। तो करीब 10 बजे के बाद के ये पूरे अपने ट्रेड्स रहे हैं। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। जो स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर लगाया हुआ है 4678 कुछ पैसे का अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। स्टॉप लॉस कंपलसरी, जितने भी ट्रेड करो स्टॉप लॉस लगाओ ही लगाओ, जिससे कि रिस्क और मनी मैनेजमेंट आपका प्रॉपर बना रहे। स्टॉप लॉस नहीं रहेंगे, आप ट्रेड कर लोगे, प्रॉफिट भी कर लोगे, बट वो मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग नहीं रहेंगे। सो पोजिशन बुक में चलते हैं। सो पोजिशन बुक में देखिए इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है 10,000 करोड़ का चल रहा है एंड अगर प्राइस अपसाइड की तरफ जाता है, डे हाई ब्रेक होता है, सो प्रॉफिट्स I think के आज के 12 या 13 या 14 हज़ार के आसपास का हम उम्मीद लगा रहे हैं कि यहाँ तक का होना चाहिए, मिनिमम इतना होना चाहिए। सो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, because जितने भी ट्रेड्स हमारे रहते हैं इक्विटीज़ के, जो भी हम ट्रेड्स करते हैं शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से आप लोगों तक डेली हम पहुंचाते रहते हैं। सो उसके प्रॉपर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। एंड छोटी छोटी कई सारी बातें जो कि आज के ट्रेड के थ्रू हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे आप तक। सो thanks and start करते हैं। टॉप डाउन एनालिसिस एक बहुत क्लासिकल टेक्निक है, बहुत पहले से काफ़ी काफ़ी समय से ये यूज़ होती चली आ रही है, जिन्हें काफ़ी लोगों को तो मालूम होगा, लेकिन जिन्हें नहीं भी पता है, एकदम Simple लैंग्वेज में ये समझिए कि सबसे पहले हम लोग एक बड़ा टाइम फ्रेम लेते हैं। ये वीकली भी हो सकता है, ये मंथली भी हो सकता है। उसके नीचे का जो टाइम फ्रेम होगा, लाइक ये अगर हमारा अपसाइड का टाइम फ्रेम वीकली है, इसके बाद हम डेली टाइम फ्रेम पर आते हैं एंड आफ्टर that 50 minute या फिर 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाओ। एक तरह से हायर टाइम फ्रेम से अपनी एनालिसिस हमें शुरू करनी है एंड हायर टाइम फ्रेम से कंफर्मेशंस लेते लेते हम लोग फिर अब लोअर टाइम फ्रेम पर आते हैं, which is called top down analysis. Top से लेकर के डाउन, यानी कि जहाँ पर हमें एंट्री और स्टॉप लॉसेस लगाना है वहाँ तक की एनालिसिस हमें करनी है। आज के इस वीडियो में ब्रिटानिया को हम कैसे ट्रेड कर रहे हैं, इसके पीछे की हमारी अपनी एनालिसिस क्या है, किस तरह से ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन है, सपोर्ट्स, रेजिस्टेंस या फिर एंट्री भी हमने जहाँ पर ली है उसके पीछे के रीजंस क्या हैं, एक एक चीज़ हम क्लियर करेंगे। इसकी शुरुआत हुई वीकली टाइम फ्रेम से। जब आप वीकली पर आओगे तो यहाँ पर देखो कुछ हमने लेवल्स अपने ड्रॉ कर रखे हैं ऑलरेडी।
क्योंकि ये हमारा एक सपोर्ट एरिया है। यहाँ पर आप देखोगे कि दो लाइन्स हमने पुट की हैं। अब ये दो लाइन्स हमारे इन दोनों स्विंग्स को डिनोट करती हैं, मतलब ये फर्स्ट वाला स्विंग, इसके बाद भी डाउन साइड का। हम चलिए इन दोनों स्विंग्स को रिमूव कर देते हैं। बहुत अच्छी तरह से इसको समझिएगा। प्राइस अप साइड से मूव होकर के आया एंड यहाँ पर देखिए इसने कहीं एक लो लगाया, लो के बाद में एक हमारा स्विंग हाई लगा, फिर से एक लो लगा, अगेन एक हाई, फिर से लो, और प्राइस ही अप साइड की तरफ चला गया। ओके, अब यहाँ पर देखिए कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट स्विंग्स निकल आए ये वाले, एंड ये एनालिसिस हम लोग कहाँ पर कर रहे हैं, वीकली टाइम फ्रेम पर। ये शुरुआत है। यहाँ पर देखो हाइस लगे, ये लोस, अगेन ये हाइस, फिर से लो, और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अब हम एक काम करते हैं, यहाँ से अपने लिए लेवल्स निकाल लेते हैं एंड एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो लेवल्स हम निकालेंगे ना, ये थोड़े से बफर दे करके रखेंगे। मान लीजिए एक एरिया हमारा ये वाला हो गया एंड दूसरा हमने कहीं इस जगह पर ला के रख दिया, तो दोनों ही लाइंस के बीच में एग्जैक्ट नहीं, थोड़ा सा बफर दे करके अगर कोशिश करते हैं कि बफर दे करके अपने एरियाज रखें, लेकिन सिमिलर होने चाहिए हमारे अपने स्विंग से, which is top analysis weekly time frame के। तो वीकली टाइम फ्रेम से हमको ये एरिया मिल गया। अब यहाँ पर और हमें लेवल्स अपने ड्रॉ करने हैं तो फिर हम ये अपने स्विंग्स निकाल देंगे, फिर से ये वाले अपने स्विंग्स निकाल देंगे, क्योंकि प्राइस को यहाँ पर आकर के रुकना होगा ही होगा। ये हाई टाइम फ्रेम के लेवल्स हैं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। सो एक तो ये अपना एरिया निकल आया। अब देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, जो एरिया हमने ड्रॉ किया है यहाँ पर क्या मार्केट रुक रही है, क्योंकि ये सबसे बेसिक रीडिंग का पार्ट होता है। एक लेवल जो कि हम ड्रॉ कर रहे हैं, इस लेवल के पास में क्या होना चाहिए, हम जो भी एरिया निकाल रहे हैं और जो भी एरिया हम ड्रॉ कर रहे हैं, प्राइस को उस एक जगह पर आकर के हर्डल्स लेने ही होंगे। यही कंफर्मेशंस की ट्रिक होती है। ऐसा ना हो कि हमारे लेवल्स पे up and down up and down up and down move करो और आप इन बिटवीन ट्रेड्स करो, तो फिर कोई मतलब नहीं है इसका। ठीक है, अभी देखिए हमने क्या किया। अच्छा, इस वक्त जो हम यूज़ कर रहे हैं अपनी इन वाले लेवल्स का, सेंटर वाले लेवल्स का यूज़ करें, तो बाकी के हम लेवल्स को रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर कुछ वॉल्यूम्स के यूजेस हम आपको बताएंगे। वॉल्यूम्स को ऑन कर लो। देखो जब जब प्राइस आपका आपके एरिया पर टच होगा, इसको ऐसे समझिए, फिर से हम ड्राइंग करेंगे। जब जब प्राइस, ये मेरा रेजिस्टेंस है, ये मेरा पॉइंट ऑफ एक्शन है, प्राइस जैसे ही इस एरिया पर टच हो, अगेन टच हो, अगेन टच हो, फिर से टच हो, तो जो इसके वॉल्यूम्स हैं ना, टच जो भी कैंडल टच कर रही है उसकी वॉल्यूम्स आप देखोगे कि ज़्यादा होंगी, एवरेज वॉल्यूम से थोड़ी सी ज़्यादा होंगी। जनरली वहाँ पर आपको ब्रेकआउट्स देखने को मिलेंगे, कई बार ब्रेकआउट्स नहीं होते, उनकी टेक्निक्स फिर दूसरी होती है, बट ये कंफर्मेशंस का तरीका होता है कि जैसे ही कोई कैंडल आपके प्री डिफाइंड एरिया पर या फिर आपके किसी स्ट्रॉन्ग ड्रॉ किए हुए सपोर्ट या रेजिस्टेंस पर जैसे ही टच करेगा, उस कैंडल की वॉल्यूम्स में ब्रेकआउट होते हैं।
क्योंकि वो बहुत एक तरह से कह सकते हैं जो ऑर्डर्स लगने की संख्या होती है वहाँ पर बढ़ जाती है। इस वजह से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखने को मिलेंगे। फिर से देखो वॉल्यूम के ब्रेकआउट, जैसे जैसे टच होगा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑर्डर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं या जिन्हें बड़ी क्वांटिटी में माल उठाना है तो वो कहीं से भी तो नहीं उठा लेंगे। या फिर ऐसा भी होता है, ये मिथ है, एक तरह का मिथ भी बोल सकते हैं, सच्चाई भी है ये, कि प्राइस में अगर हम बड़े ऑर्डर्स लगा रहे हैं, ज़्यादा बड़े ऑर्डर्स लगा रहे हैं, तो हमें नहीं मालूम है कि ये रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, हमें नहीं, फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे पास आज पैसा है, या कोई आपका FII है, DII है, उसके पास आज पैसा है, उसने देखा कि इंडिया के अंदर अपॉर्चुनिटी है या ब्रिटानिया के अंदर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी है, चलो डाल दो पैसा। 3650 पर कोई एरिया नहीं है, कोई पॉइंट ऑफ एक्शन नहीं है, लेकिन जैसे ही वो बड़ी क्वांटिटीज़ लगाएगा ना, वहाँ पर सपोर्ट्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे, वो एरिया रेजिस्टेंस कन्वर्ट करना शुरू कर देगा। इसके पीछे का रीज़न क्या है कि प्राइस जैसे ही लो पर आएगा एक बार में तो उसकी 1 लाख क्वांटिटीज़ एग्जीक्यूट होने जाएंगे, क्योंकि मिलियंस में क्वांटिटीज़ के ऑर्डर्स लगेंगे। जैसे प्राइस अप साइड की तरफ गया, फिर से देखो वो नीचे की तरफ आएगा, दूसरी बार में अपने ऑर्डर्स फिल करेगा, फिर से ऊपर चला जाएगा, अगेन आएगा, फिर से अपने ऑर्डर्स फिल करेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर से अपने ऑर्डर्स फिल करेगा। इस तरह से सपोर्ट्स ड्रॉ होते चलते हैं, नए सपोर्ट्स बनते, पुराने ब्रेक होते रहे। तो इस वजह से जैसे ही यहाँ पर उसके ऑर्डर्स लगे, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, फिर से ऑर्डर्स लगे, फिर से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। इस तरह से मेरे सपोर्ट्स बनते चले गए एंड वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते चले गए। हमने इस पूरे बात से क्या चीज़ समझी, क्या समझने की कोशिश की कि एरिया या जो पॉइंट ऑफ एक्शन है वो हमारा स्ट्रॉन्ग होगा, बट अगर वहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी हम देख लेते हैं तो वो स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन होता है कि हाँ, हम इसे एज अ रेजिस्टेंस कंसिडर कर सकते हैं। अब इनको हम रिमूव करते हैं, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम है, आप डाउन साइड की तरफ आ जाओ। जैसे ही प्राइस यहाँ पर टच हुआ, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, फिर से टच हुआ, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, मतलब कि ये रेजिस्टेंस है और ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब आगे चल करके क्या हो रहा है, प्राइस आज जो हमें मिला एग्जैक्ट उसी जगह पर मिला जहाँ पर इससे पहले एक रेजिस्टेंस हमारा ऑलरेडी ब्रेक हुआ है। इन लेवल्स को अपने डिलीट करते हैं, पुराने लेवल्स हैं। ये देखिए, हमारे इस लेवल तक आने से पहले प्राइस ने यहाँ पर बहुत सारे हर्डल्स लिए, मतलब एक सपोर्ट बनाया, बन जाने के बाद में उसके ब्रेकआउट में है एंड then price यहाँ पर आया है। और यहीं से हमको, क्योंकि मेरे पास तो पुराने सपोर्ट्स थे, तो यहाँ से हमें मिल गया। अब इन सपोर्ट्स के पास में क्या हरकत हो रही है ये हमें देखना होगा। तो यहाँ पर देखो, जैसे ही प्राइस आपका आपके सपोर्ट एरिया पर आया, अभी हमने बताया ना कि प्राइस अगर आपके किसी सपोर्ट पर आकर के वॉल्यूम्स को बढ़ा रहा है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, तो क्या होता है, ये सपोर्ट्स पर कन्फर्मेशंस होते हैं, चाहे आप इन्हें सपोर्ट्स पर सपोर्ट्स के कन्फर्मेशंस कहिए, चाहे रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कन्फर्मेशंस कहिए। तो यहाँ पर सपोर्ट के कन्फर्मेशंस मिल रहे हैं। ओके, यानी कि ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है जहाँ से हमें ट्रेड मिल रहा है। एंड याद रखिएगा अभी हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पर हैं। वीकली टाइम फ्रेम पर एक ग्रीन कलर की कैंडल है, ये वाली कैंडल। प्राइस काफ़ी दिन से इस रेंज के अंदर ही ट्रेवल कर रहा था। आप पीछे देखो, यहाँ पर है ना, इस एरिया के अंदर ही ट्रेड कर रहा था। ये कल के जो लास्ट वीक रहा है, लास्ट वीक के सेशन में प्राइस हमारा सपोर्ट के नीचे आया यहाँ पर। अब ये आप बताइए कि प्राइस वाकई अगर वीक है तो उसे क्या करना होगा? हमारे इन सपोर्ट्स को ब्रेक करके फिर ये डाउन साइड की तरफ चला जाए। चांसेस है ना। प्राइस ने अगर अपने प्रीवियस सपोर्ट को ब्रेक किया है, सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद में जो मेरी मास्टर कैंडल है वीकली टाइम फ्रेम पर, प्राइस ने उसके भी लो को ब्रेक किया है। एंड अगेन अब ये अपने नए सपोर्ट पर स्ट्रगल कर रही है। यहाँ से अगर ये वीक है तो इसे नीचे जाना चाहिए। अगर ये नीचे नहीं गए तो क्या हो सकता है? फिर तो यहाँ से इसको सपोर्ट से मिलेंगे ना। तो प्राइस जब तक हमारे इस वाले लेवल के नीचे नहीं है ये तब तक स्ट्रांग ही है, इस लेवल से, यहाँ से, क्योंकि अभी इस लेवल पर है। क्योंकि अगर इन बिटवीन वो ट्रेड करा होगा तब तो फिर वो वीक है, जब तक मेरे सपोर्ट पर नहीं आ जाएगा। सपोर्ट पर आएगा, देखिए मैं वॉल्यूम के साथ कंफर्मेशंस मिले, and then we can say कि this is strong strong trend, एक स्ट्रॉन्ग एरिया, एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ एक्शन, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। क्लियर है? अभी वीकली पर हमें ये समझ में आया कि ब्रिटानिया एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर है। अब हम आ जाते हैं डेली टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम पर देखो क्या हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर किस तरह से प्राइस रुका, यहाँ देखिए, यहाँ पर भी रुका, यहाँ पर भी रुका, यहाँ पर भी रुका। प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, यहाँ से देखिए इसको सपोर्ट्स मिल गए। अगेन देखिए यहाँ से सपोर्ट्स मिले, प्राइस डाउन साइड की तरफ आया। ये जो बड़ी सी ग्रीन कैंडल देख रहे हो आप, प्राइस इसके नीचे ट्रेड कर रहा है। बट जैसे ही हमारी इस बड़ी सी ग्रीन वाली कैंडल के नीचे मार्केट गई है, यहाँ पर वॉल्यूम्स का गेम देखना एंड प्राइस का गेम देखना। जैसे प्राइस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे गई, इसके अंदर हुआ क्या है, प्राइस हमारी इस वाली कैंडल के नीचे इसने दो क्लोजिंग्स the and lower lows form किए, लोज ब्रेक हुए, लोज कट गए। यहाँ पर हुआ क्या है कि डिक्रीजिंग लोज फॉर्म हो गए। प्राइस तो नीचे आया है, प्राइस एक सपोर्ट पर आया है, बट इस सपोर्ट पर आते आते इसके अंदर वॉल्यूम्स देखो डिक्रीज हो रहे हैं। मतलब क्या है इसका, वीकली टाइम फ्रेम पर ये स्ट्रांग है, डेली टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं कि प्राइस अपने सपोर्ट पर आए हैं, यहाँ पर डिक्रीजिंग लोज फॉर्म हो रहा है। आज क्या कर सकते हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ बाई का व्यू। ये चीज़ हमने इसलिए बताई है क्योंकि डिक्रीजिंग लोज या फॉलिंग लोज के थ्रू हम जितने भी वीडियोस अपलोड करते हैं आज जो आप देखते हो, तो ऐसा नहीं है कि किसी भी स्टॉक में डिक्रीजिंग या फॉलिंग रोज बना हमने ट्रेड कर दिया। हम डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज को देखते हैं, बट वो एज अ प्लस पॉइंट चलता है मेरे साथ कि हाँ इससे मैं एनालिसिस में ज़्यादा सरदर्द नहीं होगा, एनालिसिस में ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी, आराम से स्मूथली एक एनालिसिस करके हम निकल जाएंगे। लेकिन डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज के साथ बाकी की एनालिसिस एंड रीडिंग्स बहुत काम आती हैं। वॉल्यूम्स के जो आपकी नॉलेज है ये बहुत काम आएगी, यहाँ पर जो आपका एक्सपीरियंस है वो बहुत लगेगा इसके अंदर। हायर टाइम फ्रेम की जो रीडिंग्स रही हैं, सिर्फ डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज देख करके काम नहीं चलेगा। डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज देखो, उसके बाद देख लो कि ये डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज बन कहाँ पर है। हाँ, अगर आपकी प्रीवियस सपोर्ट पर बन रहे हैं, सपोर्ट्स पर फॉर्म हो रहा है, अब आप काम करो, अब इसके सक्सेस होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अब हमें मालूम है कि मैं ब्रिटानिया को ट्रेड करना, सो डेली टाइम फ्रेम की सारी एनालिसिस हमने आपको बता दी। यहाँ पर देखिए हमने क्या किया कि जो ये वाली कैंडल थी हमारी 18th of April की कैंडल में जस्ट इसका लो मार्क कर दिया, क्योंकि आज के लिए इस कैंडल का इंपॉर्टेंस है, 18th of April की कैंडल। अब हम आ जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। देखिए मार्किंग्स कई सारी हो गई हैं। वीडियो अगर स्किप कर करके देखोगे तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सी मार्किंग कहाँ से आ गई, कहाँ से हमने प्राइस ले लिया। जब भी प्राइस को रीड करने बैठो, जब भी प्राइस को समझो तो बहुत इत्मीनान से। पहले भी हमने कई बार ये बातें बोली कि हमारे एक दिन का काम थोड़ी ना है ये सब, कि जल्दी जल्दी एनालिसिस करके निकल गए, या जैसे ऑप्शंस में होता है कि फटाफट से 2 और 3 कैंडल के एनालिसिस करके 2 और 3 कैंडल लेने के लिए उतनी कैंडल्स लेकर के निकल गए, करोगे लॉस ही उसमें घुमा फिरा। बट यहाँ पर क्या है कि जब हम लोग इक्विटीज़ में ट्रेड कर रहे हैं, कैश में ट्रेड कर रहे हैं, तो इत्मीनान से, यहाँ कोई टाइम डीके वगैरह नहीं होता, कोई अचानक से सडन मूव नहीं आ जाएगा। जो आपके एनालिसिस रहे कि सही जगह पर एनालिसिस करो, आप देखो मज़ा देखो फिर उसका, पूरे पूरे दिन होल्ड करते हैं ट्रेड्स को हम लोग। ये इसका अपना एक प्लस पॉइंट है। जब तक स्टॉक्स में प्रॉफिटेबल नहीं हो जाओ ना, किसी भी और सेगमेंट में हाथ ही मत डालो, क्योंकि नुकसान ही है। आप लॉजिक समझो इस चीज़ का। 100 रुपये का स्टॉप लॉस अगर रोहित से प्रोटेक्ट नहीं हो पा रहा तो वो 1000 रुपये का स्टॉप लॉस कहाँ से प्रोटेक्ट कर लेगा। लेकिन उसको लगता है कि बड़ा पैसा बन रहा है, कम कैपिटल में बड़ा पैसा बन रहा है। क्योंकि कम कैपिटल में बड़ा पैसा बन रहा है, इसलिए पूरी मार्केट वही चीज़ आपको सिखाने में लगी हुई है, वही चीज़ बताने में लगी है। हमारे लिए क्या मुश्किल है, हम भी ऑप्शंस आपको करना सिखाएं, जैसे सब कर रहे हैं वैसे हम भी कर रहे हैं। लेकिन जो सही बात है, एक जो सही तरीका है, एक जो सही पाथ है, वो समझो, अपना खुद का कॉमन सेंस लगाओ। मार्केट में जब आप कोई चीज़ लेने जाते हो तो वो वही आपको देने की कोशिश करता है जिस पर कि वो ज़्यादा अपने लिए बेनिफिट, उसके लिए जो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा ना, उसके बहुत तरह के फीचर्स बता देगा, उसकी कमियां नहीं बताएगा, कमियां आपको खुद ढूंढनी होंगी। ऑप्शंस बेशक अच्छा है, कम पैसे में ज़्यादा पैसा बन जाता है, लेकिन कितना कितना समय लगता है वहाँ तक पहुँचने में। तो ज़रूरी है कि सबसे पहले प्राइस एक्शन को मास्टर करो, वॉल्यूम्स को पढ़ो, क्योंकि प्राइस एक्शंस तो दोनों जगह सेम है ना। जैसा अपना यहाँ पर बैंक निफ्टी चलेगी वैसे ब्रिटानिया चलेगा, जैसे ACC चलेगा वैसे ही निफ्टी चलेगा, अलग तो चलेंगे नहीं। तो क्यों ना हम लोग ACC और ब्रिटानिया को ट्रेड कर करके पहले अपने प्राइस एक्शंस को मास्टर कर लें, वॉल्यूम्स के एनालिसिस को मास्टर कर लें, उसके बाद में दुनिया के किसी मार्केट में ट्रेड करने चले जाओ। लेकिन शुरुआत में अगर वहाँ जाओगे तो नुकसान होगा। हमने कभी ये नहीं कहा कि ऑप्शंस बहुत ख़राब है। हाँ, समय से पहले अगर करोगे, एक्सपीरियंस नहीं है, आप चले गए ऑप्शंस के अंदर काम करने के लिए, तो इससे ज़्यादा बुरी चीज़ कोई है ही नहीं, बर्बाद हो जाओगे आप, कुछ नहीं बचेगा। अब हम लोग डेली टाइम फ्रेम से सीधे जंप करेंगे लोअर टाइम फ्रेम 5 मिनट के। 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हम इसको चलिए रिमूव कर देते हैं, ये रेड वाली लाइन को रिमूव कर देंगे। एंड ये अपना स्टॉप लॉस का पॉइंट है 4678.75, ये अपना स्टॉप लॉस का एरिया है, यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। एंट्री देखिए हमने कहाँ पर ली, लास्ट ट्रेडिंग सेशन की ये वाली जो कैंडल रही है, last to last trading session, ये अपना मास्टर पॉइंट था, इसके थ्रू अपने ट्रेड्स आज के हमने देखे। अब ऐसा क्यों हुआ इस चीज़ को समझिए। यहाँ पर स्विंग्स लगे हमारे, हाई, देखिए यहाँ पर एक स्विंग लगा, हाई अगेन यहाँ पर देखो स्विंग लगा। इसके बाद में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया, फिर से देखो स्विंग लो, अगेन हाई, फिर से स्विंग लो। देखो हो क्या रहा है, यहाँ से जब आप पढ़ना शुरू करोगे तो एक चीज़ आपको साफ साफ दिखाई पड़ेगी कि प्राइस अपने लोज को बहुत अच्छी तरह से प्रोटेक्ट कर रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से लो फिर ऊपर की तरफ चले गए, फिर नया लो यहाँ पर लगा, फिर से देखो एक नया लो यहाँ पर लगा, एंड इसी तरह से जो लोज है मेरे वो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, प्राइस अपने लोज पर सपोर्ट ले रहा है। एंड ये वाले जो लोज हैं क्या ये सिमिलर हैं प्रीवियस टू प्रीवियस डे की कैंडल के हाई से? आप मार्क करके इस चीज़ को कंफर्म कर लो। तो हो क्या रहा है, प्राइस एक्शन क्या बोल रहा है कि प्राइस अपनी प्रीवियस टू प्रीवियस डे की रेंज के अंदर सपोर्ट ले रहा है। इसको और हटा दो आप, सारी चीज़ें रिमूव कर देते हैं हम लोग। चलिए, I hope कि समझ में आ गई होंगी मार्किंग्स वगैरह सारी। प्रीवियस टू प्रीवियस डे की रेंज के अंदर देखो सिर्फ इतनी कैंडल्स गई हैं ये वाली, बाकी उस रेंज पर सपोर्ट। और आज के एनालिसिस से हमें क्या समझ में आ रहा है कि प्राइस स्ट्रॉन्ग है, ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है। और प्राइस ने देखिए सपोर्ट भी कहाँ पर लिया, 4666.60 पर सपोर्ट ले लिया अप साइड की तरफ। यहाँ पर हमें एक छोटा सा कंफर्मेशन चाहिए था कि प्राइस कैसे भी करके हमें कोई बुलिश ब्रेकआउट का कंफर्मेशन दे। 9:35 की कैंडल में बहुत अच्छे कंफर्मेशन थे। यहाँ पर देखो वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुए, जैसे ही प्राइस ने क्लोजिंग किया अपना ट्रेड इसी जगह पर हमने फिल कर दिया, ऑर्डर्स लग गए। अब अगर जाना है स्टॉप लॉस को तो चला जाए। अब एक चीज़ गौर कीजिएगा, ये जो इतना समय लग रहा है ना एनालिसिस करने में, ये समय सिर्फ इस बात का क्योंकि अपने एनालिसिस को हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, इतना समय नहीं लगता है ट्रेड एनालिसिस करने में, बहुत कम समय लगता है। वीकली टाइम फ्रेम पर देखे, एक दो कैंडल्स मार्क की, डिलीट पर आ गए, 5 मिनट पर है, समझ में आ गए, ठीक है कर दो ट्रेड। इस तरह से धीरे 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 करके जब आप एनालिसिस डेली बेसिस पर कुछ कुछ स्टॉक्स पर एनालिसिस करते चले जाओगे तो बहुत आपको मदद मिलेगी इस चीज़ की। और इसी एनालिसिस को बोला जाता है टॉप डाउन एनालिसिस। होल्ड करेंगे हम इसको, पूरे दिन होल्ड करेंगे। अभी भी देखो प्राइस कितना अपसाइड की तरफ चला गया है, अच्छा मूव आ रहा है इसके अंदर। 4738। प्रॉफिट्स भी बेशक इंक्रीज हुए होंगे, एक बार देख लेते हैं। देखिए करीब 12,900 के अराउंड का प्रॉफिट 13,000 के आसपास का है एंड अभी प्रॉफिट्स और इंक्रीज़ होंगे। इतने कॉन्फिडेंस के साथ इसीलिए बैठे रह सकते हैं क्योंकि जो स्टॉप लॉस लेते हैं ना, हमें मालूम है कि मेरे जेब से अगर पैसा जाएगा तो उतना ही जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो स्टॉप लॉस याद रखना, डर बिल्कुल नहीं लगेगा अगर स्टॉप लॉस उतना लगाए जितना कि आपकी रिस्क कैपेसिटी है। अगर 500 की रिस्क कैपेसिटी है तो 500 रुपये का ही रिस्क लो, उसको 1000 रुपये का मत करो। 1000 रुपये छोड़ो, आप उसको 600 का भी मत करो, आप डरोगे नहीं, आपकी साइकोलॉजी बहुत स्ट्रांग होगी। सो अभी प्रॉफिट्स और इंक्रीज़ होंगे। I hope कि सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। एंड अभी का जो टारगेट था वो वीकली टाइम फ्रेम की ग्रीन वाली कैंडल आपको याद है, या यहाँ पर आप देखो डेली टाइम फ्रेम पर भी जो ग्रीन वाली बड़ी सी कैंडल है, ये वाली, इसका लो फर्स्ट टारगेट हो सकता है। यहाँ पर हम देखेंगे अगर कोई रिवर्सल्स हमें देखने को मिले तो निकल जाएंगे, अदरवाइज़ एक तरीका हम आपको और बताएं कि नॉर्मल कैंडल्स देख लो क्या है, एवरेज कैंडल्स। यहाँ पर इस वाली कैंडल का जो परसेंटेज वाइज मूवमेंट है 1.50% के आसपास है ना, इस वक्त का जो चल रहा है 1.49 है, ऑन एन एवरेज मान लो कि 1.5% की कैंडल है। तो बाकी की कैंडल्स का रेट क्या है, यहाँ पर देखो हाई से लो देखो 1.5% की कैंडल है। यहाँ का देखो इसका रेट क्या है 1.5%, इसका रेट क्या है 1.5%, इसका रेट क्या है 1.5%, 1.5% 1.5% से थोड़ा सा ज़्यादा है 1.7%। ये क्या है रेट वगैरह क्या है कि एक on an average candle Britannia के अंदर इतने की ही बन रही है। तो जैसे हमें टारगेट मिला हम यहाँ से लेकर के निकल भी सकते हैं, क्योंकि जब देख रहे हैं कि प्राइस की नॉर्मल कैंडल तो इतनी बड़ी बनती है तो इतना प्रॉफिट लेकर के हम निकल जाएंगे। तो ये भी एक तरीका होता है कि प्रॉफिट्स को कैसे और किस जगह पर बुक करना है। बाकी 5 मिनट पर हम आएंगे, देखेंगे कुछ रिवर्सल्स होता है तो यहाँ से हम एग्जिट हो जाएंगे, अदरवाइज अपने प्रॉफिट्स को हम और आगे की तरफ होल्ड करेंगे। तो thanks, good bye and I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks and we will meet again.